दुनिया के अमीर लोगों में अंबानी परिवार का नाम भी शुमार है। उनकी शोहरत को कौन नहीं जानता। हर कोई इनकी दौलत, शोहरत और रहन सहन के तरीके से प्रभावित रहता है। वहीं अब के समय में जब उनके तीनों बच्चे बड़े हो चुके हैं और तीनों ही अपने काम को लेकर काफी तत्पर दिखते हैं, साथ ही अंबानी खानदान के बिजनेस को बढ़ाने में भी भरपूर मेहनत करते हैं। वहीं ये बात सामने आ रही है कि मुकेश अंबानी जल्द ही अपनी प्रॉपर्टी का बंटवारा कर सकते हैं। और ऐसा क्यों? क्योंकि अपने समय में जब उनके पिता धीरूभाई अंबानी ने अपनी प्रॉपर्टी का बंटवारा नहीं किया था और उससे मुकेश अंबानी और अनिल अंबानी को कई दिक्कतों का सामना करना पड़ा था। वहीं मुकेश अंबानी ये भी चाहते हैं कि उनके बच्चों को इस दुख को ना देखना पड़े जो उनके भाई अनिल अंबानी ने उन्हें दिया था। इसलिए मुकेश अंबानी अपनी प्रॉपर्टी को तीन भाग में बराबर अपने बच्चों में बांटने वाले हैं। वहीं बंटवारे के तरीके को लेकर अभी मुकेश अंबानी सोच विचार कर रहे हैं, क्योंकि वह एक बेस्ट प्लान को अपनाना चाहते हैं। साथ ही ये जानकारी भी मिल रही है कि दुनिया में कई अमीरों द्वारा अपनाए गए तरीकों में से एक तरीके को मुकेश अंबानी ने चुन लिया है, जिसमें मुकेश अंबानी अपनी प्रॉपर्टी को एक ट्रस्ट के पास ट्रांसफर करेंगे, जिसके पास रिलायंस का मालिकाना हक होगा। और इस ट्रस्ट में मुकेश अंबानी की पत्नी नीता अंबानी और उनके तीनों बच्चे आकाश, ईशा और आनंद हिस्सेदार रहेंगे। वहीं आपको बता दें कि मुकेश अंबानी के पास 8 बिलियन डॉलर की प्रॉपर्टी है और वह ये बिल्कुल भी नहीं चाहते हैं कि इस प्रॉपर्टी को लेकर उनके बच्चों के बीच किसी भी तरीके की झड़प हो। वही जानकारी के मुताबिक अभी पता चला है कि मुकेश अंबानी को वॉलमार्ट की फैमिली वॉल्टन्स का तरीका पसंद आ गया है, जिसमें उन्नीस सौ बानवे में कंपनी के मालिक सेन वॉट के बाद कारोबार को बांटा गया था। जिस तरीके को उन्होंने अपनाया था वह मुकेश को पसंद आ चुका है। इस फैमिली ने उन्नीस सौ अड़सठ में अपनी कंपनी के बिजनेस को मैनेजर्स के हाथ में दे दिया था और वही कामकाज पर नजर रखने के लिए एक बोर्ड का गठन कर दिया था। वहीं सिंह वार्ड ने अपने चारों बच्चों में 20-20% दौलत को बांटा था। इस तरीके से मुकेश अंबानी अपनी प्रॉपर्टी को बांटना चाहते हैं। साथ ही बता दें कि उनके बड़े बेटे आकाश अंबानी को टेलीकॉम और उनकी बेटी ईशा अंबानी को रिलायंस का कारोबार सौंपा जा सकता है और इसके साथ ही आनंद को ऑयल रिफाइनरी का काम दिया जा सकता है। आपको बता दें कि मुकेश अंबानी अपने बच्चों को वही कारोबार सौंपने वाले हैं जिस पर उन्होंने काम किया था। जैसा कि आकाश ने शुरू से ही जियो कारोबार को संभाला है और अपनी मेहनत से इस कारोबार को काफी ऊपर तक पहुंचाया है। आकाश ने अपनी मेहनत से जियो को इस तरह से बनाया है, इसके कम दाम को देखकर लोग अट्रैक्ट होते हैं। वहीं 2021 तक आते आते कई मोबाइल नेटवर्किंग कंपनी बंद होने की कगार पे भी आ गई थी। वहीं ये भी कहा जा रहा है कि अगर आकाश इस बिजनेस को संभालेंगी तो इसकी ग्रोथ और भी ज्यादा अच्छी होगी। वहीं उनकी बेटी ईशा अंबानी की बात करें तो जब से उन्होंने कारोबार संभाला है तब से ही वे रिलायंस रिटेल को संभाल रही हैं और उनके कारोबार में हाथ बटाने से रिलायंस रिटेल को तरक्की ही मिली है। जिसमें हम आपको बता दें कि ईशा अंबानी ने अपनी मेहनत से कई बुलंदियां हासिल की है। ईशा की मेहनत से रिलायंस रिटेल आज के समय में 10 रिटेल्स की लिस्ट में शुमार है। इसके साथ ही मुकेश अंबानी के सबसे बड़े कारोबार की बात करें तो वो ऑयल रिफाइनरी का है, जिससे मुकेश अंबानी दुनिया के सबसे अमीर लोगों की लिस्ट में आते हैं और ये ऑयल रिफाइनरी गुजरात के जामनगर में बनी हुई है और साथ ही रिलायंस दुनिया की सबसे बड़ी पेट्रोल रिफाइनरी में भी शामिल है। मुकेश अंबानी ने 1981 में इसकी जिम्मेदारी ली थी और आज उन्होंने इस कारोबार को दुनिया के सबसे अमीर लोगों में पहुंचा दिया है कि कोई भी उसका नाम सुनकर भौचक्का रह जाता है।
और वहीं ये ज़िम्मेदारी मुकेश अंबानी के छोटे बेटे अनंत अंबानी के हाथ में जाने के अनुमान लगाए जा रहे हैं, जिसे लेकर इनका छोटा बेटा काफ़ी डेडिकेटेड भी है। आपको बता दें कि अनंत अंबानी अपनी पूरी मेहनत रिफाइनरी में लगा रहे हैं। वहीं हाल फ़िलहाल में ऑयल रिफाइनरी की फैक्ट्री में भी वे काफ़ी समय बिता रहे हैं। इसके साथ ही अनंत रिलायंस जनरल और और ऑयल एंड केमिकल यूनिट का भी कारोबार देख रहे हैं, जिससे कहा जा सकता है कि ये बिज़नेस अनंत अंबानी के हाथों में जा सकता है। इसके साथ ही जब तीनों बच्चों को मुकेश अंबानी अपनी जिम्मेदारियाँ दे देंगे तो वे एक ट्रस्टिंग बोर्ड बनाएँगे, जिसके मेंबर्स उनके सबसे भरोसेमंद लोग ही होंगे, जिसमें एडवाइजरी की ज़िम्मेदारी उनके पास होगी और वही जिन पर अंबानी परिवार आँख मूंद कर भरोसा कर सकते हैं, वही लोग इस ट्रस्ट में शामिल होंगे। साथ ही रिलायंस पूरी दुनिया से टैलेंटेड लोगों को अपने साथ जोड़ने में लगा हुआ है, ताकि उसके कारोबार की तरक्की हो सके। आपको बता दें कि अभी तक अंबानी परिवार की कंपनी से दुनिया भर में 60 से ज़्यादा देश जुड़े हुए हैं और भविष्य में इनकी संख्या बढ़ने की भी आशंका नज़र आ रही है।
ऐसे ही लेटेस्ट खबरों को जानने के लिए हमारे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें, साथ ही बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें।